Namaskar Doston, मैं हूं Sumit और स्वागत है आपका its sumit kumar की एक और नई video में। भाई कोरोना का टाइम फिर से वापस आ गया है और lockdown जैसी स्थितियां पूरे देश में बनी हुई है, तो गाड़ियां ज़्यादातर घर पे खड़ी रहती है एंड घर पे खड़ी रहती है तो भाई कुछ वियर एंड टीयर होता रहता है, कभी गाड़ी की बैटरी डाउन होती रहती है, बहुत सारी समस्या गाड़ी में खड़ी खड़ी आती रहती है। सो इस video में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि भाई lockdown में या गर्मियों के सीज़न में, जैसे गर्मी का टाइम चल रहा है, अगर आपकी गाड़ी लंबे समय तक अगर खड़ी रहती है तो आप अपनी गाड़ी की केयर कैसे करें। सबसे पहली चीज़ आपको मैं बताना चाहता हूँ कि आपकी गाड़ी के साथ एक इस तरीके की ऑनर्स मैनुअल आती होगी। इस तरीके की ऑनर्स मैनुअल में मेंटेनेंस टिप्स सारे कुछ दिए होते हैं कि लॉन्ग टर्म में अगर आपकी गाड़ी खड़ी है, आप उसका यूज़ नहीं कर रहे हो, तब आपके साथ क्या करना है। और <clears throat> साथ ही साथ पेट्रोल एंड डीजल कार में भी एक चीज़ है कि भाई पेट्रोल कार तो खैर काफ़ी लंबे समय तक अगर नहीं भी चलाओगे तो चल जाएगी, लेकिन डीजल कार का क्या सिस्टम रहता है कि उसमें यूरिया वगैरह आजकल डालना पड़ता है और वो ना डालो तो वो अंदर की तरफ जाम वगैरह होके और दिक्कत करता है। सो डीजल कार को आपको दो चार पाँच दिन में एक बार लगभग तीस चालीस किलोमीटर चलाना ही है। सो ये तो पॉसिबल नहीं हो पाता, लेकिन फिर भी आप उसे स्टार्ट करके अपनी कॉलोनी में थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत घुमा लें। ये बात हो गई डीजल कार की। अब जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो डीजल एंड पेट्रोल कार के लिए काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। सो बाहर की तरफ चलते हैं हम। सो भाई लंबे समय के लिए अगर आपकी गाड़ी खड़ी है तो पहली चीज़ आपको करनी है कि आपको अपने चारों टायर्स की जो हवा है लगभग 25% तक कम कर देनी है, जिससे कि जो हवा है वो डाउन हो जाए और टायरों पे ज़्यादा लोड ना पड़े। ठीक है, पहली चीज़ आपको ये करनी है अगर लंबे समय तक गाड़ी आपकी खड़ी रहती है। दूसरी चीज़ आपको ये करनी है कि आपको जो अपने वाइपर्स हैं अगर काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक खड़ी है तो कुछ इस तरीके से ओपन करके रख देने। यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये जो कचरा है ये जम जाता है इनके नीचे और ये आपकी वाइपर ब्लेड्स को नुकसान पहुंचा सकता है। सो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है एंड आपको अपनी बैटरी का ध्यान रखना है मेन चीज़, क्योंकि गाड़ी जब लंबे समय तक खड़ी रहती है तब आपको बैटरी का ड्रेनेज इशू आ सकता है। तो जो कंपनी रिकमेंड करती है almost six week almost six week के अंदर आपको गाड़ी एक बार स्टार्ट करके थोड़ी बहुत चला लेनी चाहिए। लेकिन मैं बोलता हूँ सेफ्टी पर्पज़ से आप एक हफ्ते में एक बार आपकी गाड़ी स्टार्ट करके एक दो किलोमीटर का राउंड मार लें तो आपकी बैटरी का कोटा पूरा हो जाता है। एंड जब भी आप गाड़ी को काफ़ी दिनों बाद जैसे चलाएँ और अगर आप वाइपर वगैरह मतलब ऐसे करना भूल गए हैं और आपके वाइपर ऐसे ही हैं तो पहले थोड़ा सा उठा लें, नीचे कचरा साफ़ कर लें एंड इनके ऊपर थोड़ा सा आपका जो टेलकम पाउडर होता है नॉर्मल टेलकम पाउडर जिसे हम मुंह पे लगाते हैं वो छिड़क दें एंड फिर आप अपने वाइपर्स को ऑपरेट करें, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। सो, गाड़ी को स्टार्ट कर लेना है, आपको टायर्स की जो हवा है वो लो करके रखनी है एंड ये जो वाइपर है इनकी जो मेंटेनेंस है वो किस तरीके से करनी है वो मैंने आपको बता दिया। भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि फ़िलहाल चैनल पर 4.8 को सब्सक्राइबर है, 5000 सब्सक्राइबर होने में काफ़ी कम लोग बचे हुए हैं। तो भाई वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है एंड ये चैनल पे मैं ऑलमोस्ट डेली या फिर एक दिन छोड़ करके कंटिन्यू कंटेंट ला रहा हूँ। सो आप लोगों से प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है। आगे हम बढ़ते हैं। तो जब भी आप इंजन को स्टार्ट करें थोड़ा सा गाड़ी को घुमा लें, वो किस लिए? क्योंकि आपके जो टायर हैं उनमें एक फ्लैट स्पॉट नहीं बनेगा। काफ़ी समय तक जब कोई टायर वगैरह ऐसे खड़ा रहता है तब क्या होता है कि आपके जो टायर हैं नीचे से फ्लैट से होने लगते हैं, मतलब कि वो नॉर्मल आंखों से आपको दिखाई नहीं देंगे, लेकिन डे टू डे लाइफ में कहीं ना कहीं थोड़ा सा उनमें फ़र्क पड़ता है, क्योंकि गाड़ियों के सस्पेंशन आजकल इतने अच्छे होते हैं कि पता भी नहीं चलता। लेकिन वो फ्लैट स्पॉट से बचने के लिए आपको गाड़ी थोड़ी बहुत चला लेनी चाहिए। अगली चीज़, जब भी आप गाड़ी खड़ी करें तो ऐसी जगह पर खड़ी ना करें जहां पर आपकी जो सनलाइट है एकदम सामने आपकी गाड़ी पर आ रही हो, क्योंकि बाहर से तो ऐसा लगता है कि भाई टेम्परेचर चलो ठीक है, गर्मी जितनी भी है थोड़ी बहुत 30-40 डिग्री के टेम्परेचर में तो गाड़ी के अंदर कुछ भी नुकसान नहीं होता, लेकिन जब सनलाइट डायरेक्ट पड़ती है तो डैशबोर्ड के नीचे, डैशबोर्ड के ऊपर ये वाला एरिया हो गया, अंदर की तरफ नीचे जहाँ पर आपके पैर रहते हैं वो वाला एरिया हो गया, और कुछ बूट का एरिया होगा, ये एरिया काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है और ये प्लास्टिक जो है उसका कलर फेड हो सकता है या उसका नुकसान हो सकता है। सो पहली चीज़, आप अपनी गाड़ी को डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें, थोड़ी सी छाँव में रखें, और अगर खुले में रखते हैं, डायरेक्ट सनलाइट में रखते हैं तो गाड़ी का जो कवर वगैरह है वो थोड़ा सा ढाँक के रखें। अगर आपके पास कवर भी नहीं है तो कोई भी कपड़ा आपकी विंड विंड शील्ड पर ज़रूर लगाएं, थोड़ा सा गाड़ी को ढाँक करके ही रखें। एक लास्ट चीज़ इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो ये कि जब भी आप अपनी गाड़ी लंबे समय के लिए खड़े करें तो आपका जो स्टीयरिंग है वो सीधा ना रखें, हमेशा थोड़ा सा तिरछा करके रखें, ठीक है। एंड गाड़ी का हैंड ब्रेक इंगेज होने के बावजूद आपको गियर में लगा करके गाड़ी को खड़ी करना है, लंबे समय के लिए आप गाड़ी खड़ी करते हैं तो। सो ये कुछ बातें थी भाई Lockdown में। अगर आपकी गाड़ी लंबे समय तक खड़ी रहती है तो आप कुछ इन चार पांच चीज़ों को फॉलो करके आप अपनी गाड़ी की मेंटेनेंस कर सकते हैं और ये काफ़ी यूज़फुल रहता है। एंड भाई थोड़ा बहुत चला लिया करो, बाकी तो कोई ख़ास था नहीं, ऑनर्स मैनुअल में ही देख के मैंने ये सारी चीज़ें बताई हैं। एंड आप भी अपनी गाड़ी की ऑनर्स मैनुअल चेक कर सकते हैं। वीडियो आपको अगर पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।